हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel new vacancy alert में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आप UGC NET दिसंबर 2020 साइकिल मई 2021 का फॉर्म मोबाइल से कैसे भर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है और ये जो आपको थ्री डॉट दिख रहे हैं, आपको यहाँ पर सिंपल सा क्लिक कर देना है और इसको डेस्कटॉप साइट जो ये आपको दिख रही है, आपको ये इनेबल कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप इनेबल करेंगे तो ये थोड़ा सा यहाँ कंप्रेस हो जाएगा और कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। ठीक है, अब आपको यहाँ पर सर्च मारना है ugc net और सर्च मार देना है। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस खुलेगा। अब आपको ये जो फर्स्ट वेबसाइट दिख रही है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। ठीक है, अब आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है। ये जो फिल एप्लीकेशन फॉर्म दिसंबर 2020 साइकिल मई 2021 दिख रहा है, तो आपको यहाँ पर सिंपल सा क्लिक कर देना है। ठीक है, अब आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है। तो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यदि आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो आपके पास एप्लीकेशन नंबर होगा, पासवर्ड होगा, तो आप डायरेक्ट यहाँ पास डालकर साइन इन करके आगे भर सकते हैं। यदि आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है और ये I have download की बटन पे क्लिक करना है यहाँ और क्लिक here to proceed, ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करके आगे चले जाना है। कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पास कैंडिडेट का नाम भरना है, लेकिन यहाँ पास कैंडिडेट का नाम कैपिटल अक्षर में ही भरना है और आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट में जो नाम लिखा हो वो यहीं पर वो नाम बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ भर देना है। ठीक है, फादर्स का नाम यहाँ भर देना है, मदर्स का नेम भर देना है। यहाँ पास से आपको डेट ऑफ बर्थ भर देनी है, जेंडर सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, यहाँ पास से आपको आइडेंटिटी टाइप सिलेक्ट करनी है। ठीक है, पैन कार्ड है आपके पास तो पैन कार्ड सिलेक्ट करिए, पासपोर्ट, वोटर आईडी जो भी आपके पास यहाँ हो तो वो आप यहाँ पास क्लिक कर दीजिए और भर दीजिए। ठीक है, अब जब जो आप यहाँ सिलेक्ट करेंगे तो उसका आइडेंटिफिकेशन नंबर यहाँ पास भर दीजिए। जैसे आधार कार्ड आपने यहाँ पास चुना है तो यहाँ पास Aadhaar card number, PAN card चुना है तो यहाँ पास पैन कार्ड का नंबर आपको भरना होगा। ठीक है, अब आपको यहाँ पास कंटेक्ट डिटेल ये देखिए, तो आपको यहाँ पास से एड्रेस भरना होगा। ओके, आपको यहाँ पास एड्रेस भरना होगा, सिटी टाउन विलेज आपको यहाँ पास से भरना होगा, यहाँ आपको कंट्री भरना होगा, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड आपको यहाँ पास भरना होगा। ठीक है, और यहाँ पास ईमेल आईडी आपको भर देना है और यहाँ पास मोबाइल नंबर, ठीक है। यदि आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पास क्लिक कर देना है, फिर आपको ये नहीं भरना पड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ पास आपको चूज पासवर्ड, यहाँ पास तो चूज पासवर्ड में आपको कैसे भरना है, तरह पासवर्ड आप बना सकते हैं। मैं यही नहीं कहूँगा कि बिल्कुल इसी तरह का बनाइए, ठीक है। आपने जो पासवर्ड यहाँ बनाया है तो वही पासवर्ड यहाँ पास भर दीजिए, ठीक है। फिर आपको यहाँ पास सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको चूज करना पड़ेगा, जैसे what is your, what is the name of your first school, ठीक है। तो जो भी आप यहाँ से चुनेंगे आपको उसका आंसर नीचे देना पड़ेगा। चलिए मैं ये चुन लेता हूँ। अब आपको क्या करना पड़ेगा, इसका आंसर देना पड़ेगा यहाँ पास, ठीक है। तो यहाँ भर दीजिए। अब यहाँ पर सिक्योरिटी पिन जो भरना है तो ये जो आपको दिख रही है सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पास फिल कर देना है, या कहें तो कैप्चा जो ये दिख रहा है तो आपको यहाँ पर सिंपल सा फिल कर देना है और सबमिट की बटन पे क्लिक कर देना है। ओके, जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, ये फॉर्म मिलेगा आपको कुछ इस प्रकार, तो आपको ये चेक कर लेना है स्क्रॉल डाउन करके, ठीक है। और आपको क्या करना है, ये जो my name, date of birth, father's name, mother's name, gender, address, mobile number, email ID, ये सब आपको टिक कर देना है, ठीक है। जब आप ये टिक कर देंगे तो यहाँ पास I agree पर क्लिक करके फाइनल सबमिट कर सकते हैं। यदि आपकी यहाँ पास कुछ गलती हो गई है तो आप यहाँ एडिट रजिस्ट्रेशन की बटन पे क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। जब आप फाइनल सबमिट की बटन पे यहाँ पास क्लिक कर दीजिए और आगे चले जाइए। जब आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा, ठीक है। आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पास से। अब आपको करना क्या है, यदि आप चाहें तो यहीं यहाँ पास क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पास पासवर्ड दो से तीन मिनट में आपके मोबाइल में सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप वहाँ पासवर्ड उसको लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं आपको यहाँ पास वेरीफाई ईमेल आईडी पर क्लिक करके आपको दिखाई देता हूँ। अब आपको यहाँ पास ये सिक्योरिटी पिन आपको डालना है यहाँ पास और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है और आपका ईमेल आईडी यहाँ पास वेरीफाई हो जाएगी। ओके, यहाँ पास आपको क्या करना है, अब यहाँ पास एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म का, तो आप उसमें क्लिक करके सीधे आप इंटर कर सकते हैं। यस, ये जो ऑप्शन दिख रहे हैं आपको यहाँ पास क्लिक करके आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जब आप कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको भरना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। अब आपसे यहाँ पास फादर्स नेम पूछेगा, मदर्स नेम, नेशनैलिटी पूछेगा, कैटेगरी, अब आपको सब ये भर देना है, ठीक है। यदि आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पास यस नो पर क्लिक करके बता देना है, ठीक है।
यदि आप डायबिटिक हैं तो आप यहाँ से यस नो पर चूज कर दीजिए, ठीक है। एनुअल पर इनकम आपको यहाँ पास बतानी है। माइनॉरिटी कम्युनिटी से यदि आप बिलोंग करते हैं तो यहाँ पास आप बता दीजिए। सब्जेक्ट नेम आप यहाँ पास ग्रेजुएट एग्जाम में जो आप देना चाहते हैं, in post post subject name in post graduate exam में जो आप सिलेक्ट करना चाहते हैं आप यहाँ पास से सिलेक्ट कर लीजिए। ओके, अब आपको यहाँ पास भरना है कि अप्लाई फॉर, अप्लाई फॉर में आपको किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पास से सिलेक्ट कर लेना है। ओके, जब ये सिलेक्ट हो जाएगा तो आपको यहाँ पास से सब्जेक्ट ऑप्शनल फॉर नेट आपको यहाँ पास भरना है। First choice for exam city आपको यहाँ पास भरना है, second choice, third choice, fourth choice, ठीक है। यहाँ पास से एग्जाम सिटी आपको चूज करना है, यहाँ पास से एग्जाम सिटी जो भी है आपके यहाँ पास से भर दीजिएगा, ठीक है। चार बार आपको यहाँ पास अपनी एग्जाम सिटी भरना पड़ेगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पास से एजुकेशन डिटेल्स आपको भरना है। यदि आप अपेयरिंग कर रहे हैं यहाँ पास तो पास स्टेटस में पास्ट बता दीजिए, यदि आप अपेयरिंग कर रहे हैं तो अपेयरिंग बता देना है, ठीक है। अब आपको यहाँ ईयर ऑफ पासिंग या अपेयरिंग बताना है, कोर्स स्ट्रीम नेम आपको यहाँ बताना है, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन फॉर्म आपको यहाँ बताना है, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट आपको यहाँ पास भर देना है, यहाँ पास बोर्ड यूनिवर्सिटी नाम आपको यहाँ पास भर देना है, ठीक है। यदि आप रिजल्ट मोड में क्लिक करेंगे तो यहाँ परसेंटेज सी आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपका सी जी पी ए था, सी जी पी ए परसेंटेज जो भी है आप यहाँ पास से सिलेक्ट करके भर दीजिए, ठीक है। अब आपको यहाँ पास डॉक्टरेट, डॉक्टरेट डिटेल्स आपको यहाँ पास भरनी है। Whether already a doctoral student यदि है तो यस कर दीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए, ठीक है। अब आपको स्पेशलाइजेशन आप हैं तो यदि इफ़ एनी तो आप यहाँ, यहाँ पास भर देना है, ठीक है। Whether you possess research experiments experience in the subject of PG degree तो आपको यहाँ पास से सिलेक्ट कर देना है यस नो, ठीक है। अब वेदर एम फिल पास्ट है तो आपको यहाँ पास से सिलेक्ट करके भर देना है, ठीक है। वेदर पीएचडी पास्ट तो आपको यहाँ पास से सिलेक्ट कर देना है। Whether you are an ex man service यदि है तो यस कर दीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए, ठीक है। बस आपको ये सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पास से क्लिक करके सबमिट कर देना है, ओके। और आपको चेक कर लेना है और आपका फॉर्म एक बार कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो एप्लीकेशन फॉर्म आपका यहाँ पास कंप्लीट हो जाएगा। अब आपके पास आता है कि अपलोड इमेज, ठीक है। थर्ड स्टेप आती है अपलोड इमेज की, तो आप अपलोड इमेज पे क्लिक करके आप यहाँ जा सकते हैं, ठीक है। अब आपको मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप किसी ऑनलाइन सेंटर पर जाकर इमेज बनवा लें, या तो आप मेरे आई बटन पर क्लिक करके इमेज कैसे बनाएं वो आप देख सकते हैं।
ठीक है, आपकी जो इमेज होगी उसके नीचे आपका जिस दिन फ़ोटो ली गई है और आपका नाम यहाँ पास होना चाहिए फ़ोटो में। ठीक है, और फ़ोटो का जो साइज़ है तो सौ के बी मिनिमम होना चाहिए, मैक्सिमम दो सौ के बी। आपका सिग्नेचर यहाँ पास अपलोड करना है, मिनिमम साइज़ के बी में चार के बी होगा, मैक्सिमम तीस के बी। ठीक है, और आपको यहाँ पास से चूज करके भर देना है। ठीक है, जब आपकी फ़ोटो अपलोड हो जाएगी तो फोर्थ स्टेप आपकी पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करके आप पेमेंट कर सकते हैं। इस तरह आपका फॉर्म भर जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। यदि आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।